नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। देखिए, bpsc शिक्षक भर्ती में जितने भी सफल अभ्यर्थी हैं उनके लिए अनुदान का नया date निकाला गया है, यानी joining का नया date निकाल दिया गया है। तो के के पाठक जी के द्वारा पहले से ही सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश दिया गया था। बस पंद्रह तारीख से कहा जा रहा था और ये date अठारह तारीख से स्टार्ट है, यहाँ पे देख रहे हैं। आज सत्रह तारीख को शाम में, रात में हम ये वीडियो बना रहे हैं। सत्रह तारीख को रात में शाम में रिजल्ट भी आपका प्रकाशित हुआ, जो कि धीरे धीरे सभी विषयों का जो है रिजल्ट प्रकाशित किया जा रहा है। और यहाँ तक कि प्राथमिक वाले भी ध्यान देंगे, प्राथमिक का भी यहाँ पे मेंशन किया गया है, यानी दशहरा के दिन देख लीजिए तेईस दस दो हज़ार तेईस, यहाँ पे ध्यान दीजिए, इसी दिन जो है दुर्गा पूजा है, मतलब कि दसवीं है। इसी दिन हम लोग को जो है पीआरटी वालों का समान विषय का यहाँ पे joining है। आप सोच लीजिए, और माध्यमिक, उच्च माध्यमिक के बचे हुए अभ्यर्थी भी इस दिन करेंगे। और बहुत से सवाल है कि सर इस date को अगर हम नहीं गए तो हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, है कि नहीं? तो ऐसा नहीं है, बहुत से जानकारी आपके बारे में यहाँ पे दिया गया है, सभी को मैं आपको पढ़ करके यहाँ पे बता दूंगा। सबसे पहले आप date देख लीजिए, ठीक है। तो अठारह को माध्यमिक का है, कक्षा नौ से दस का, ये इतने विषय दिए गए हैं। अगर अठारह को नहीं भी जा पाए तो उन्नीस को जा पाइएगा, या यहाँ पे दिया गया है बचे हुए आ सकते हैं। देखिए यहाँ से बाईस, तेईस, चौबीस में बचे हुए जिनका छूटे हुए हैं, जिनका नहीं हो पाया, इस तारीख को आ सकते हैं, बाईस, तेईस, चौबीस को। यहाँ पे देखिए ना दिया हुआ है सब। तो यहाँ पे उन्नीस को भी दिया गया है, देख लीजिए कौन कौन विषय का है। बीस का भी है, देख लीजिए, उच्च माध्यमिक का है, है ना, कक्षा ग्यारह बारह का यहाँ पे दिया गया है, आप देख लीजिए। यहाँ पे इक्कीस का है, बाईस का है, तेईस का और चौबीस, चौबीस लास्ट है। तो चौबीस जब लास्ट है तो पीआरटी का रिजल्ट चौबीस से पहले आएगा तभी तो हो पाएगा ना। आप यहाँ पे देखिए, इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको कंफर्म कर दिया था कि देखिए चौबीस तारीख तक जो है हम लोग का पूरा योगदान हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यही यहाँ पे दिया गया है। अब देखिए बाईस तारीख वाला में दिया गया है कि प्राथमिक कक्षा एक से पाँच एवं बचे हुए माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक कक्षा नौ से बारह का यहाँ पे, और तेईस दस दो हज़ार तेईस को है प्राथमिक कक्षा का यहाँ पे, और इधर विषय भी दिया गया है, ध्यान दीजिए। तो कुल मिलाकर के चौबीस तक सभी शिक्षकों का योगदान करा लिया जाएगा। आप जो मेन मेन बातें हैं ये पढ़ना आपको बहुत ज़रूरी है, ठीक है। बिहार लोक सेवा आयोग bpsc द्वारा संचालित विद्यालय अध्यापक परीक्षा में अनुशंसित अभ्यर्थी हेतु अधिसूचना सूचना। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा प्रकाशित विज्ञापन संख्या छब्बीस दो हज़ार तेईस के आलोक में विद्यालय अध्यापक नियुक्ति परीक्षा दो हज़ार तेईस आयोजित की गई थी। अब बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा उक्त परीक्षा का परिणाम घोषित किया जा चुका है। सभी अभ्यर्थी उक्त परीक्षा परिणाम को बिहार लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर देख सकते हैं। इसके अतिरिक्त विभागीय वेबसाइट एवं प्रत्येक जिले के एनआईसी के वेबसाइट पर भी उक्त परिणाम को देखा जा सकता है। आगे देखिए, सभी अभ्यर्थी अपने परिणाम के अतिरिक्त यह भी देख सकते हैं कि किस जिले में उन्हें काउंसलिंग हेतु उपस्थित होना है। उक्त के आलोक में अनुशंसित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वे नीचे दी दी गई समय सारणी के अनुसार आवंटित जिले में अनुलग्नक एक में दिए गए केंद्र पर पूर्वाह्न साढ़े नौ बजे उपस्थित होना सुनिश्चित करेंगे। अनुशंसित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वह समय सारणी के अनुसार ही पहुँचें। काउंसलिंग हेतु कोई हड़बड़ी न करें एवं किसी प्रकार की आपाधापी न करें। काउंसलिंग की तिथि का अनुशंसित अभ्यर्थियों की वरीयता से कोई संबंध नहीं है। उनकी वरीयता बिहार लोक सेवा आयोग की मेधा सूची के आधार पर सुनिश्चित है। साथ ही यह भी स्पष्ट किया जाता है कि निम्नांकित समय सारणी के अंदर जो अभ्यर्थी उपस्थित नहीं हो पाएंगे उन्हें काउंसलिंग हेतु आगे भी मौका दिया जाएगा। अतः काउंसलिंग हेतु कृपया इंगित विषय के अनुसार ही जिलों में इंगित केंद्र पर उपस्थित हों ताकि व्यर्थ भीड़ भाड़ न हो। तो स्पष्ट आपने देख लिया, यहाँ कहा जा रहा है कि ज़्यादा हड़बड़ी में ना रहें, अगर काउंसलिंग छूट भी जाएगा तो आगे भी आपको मौका दिया गया है, जो कि इस प्रकार यहाँ पे डेट में लिखा गया है। ठीक है, तो यही जानकारी था जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है आपके लिए। और ये रिजल्ट आने के बाद का ये डेट है, ये ऑथेंटिक डेट निकाला गया है, ऑथेंटिक जानकारी है। और भी बहुत सारे न्यूज़ जो है इसमें है जो कि आप देख सकते हैं। अनुशंसित अभ्यर्थियों के लिए अनुदेश क्या है, अनुदेश इसे भी देखना बहुत ज़रूरी है। देखिए, निर्धारित तिथि को काउंसलिंग देने हेतु उपस्थित होने वाले अनुशंसित अभ्यर्थियों द्वारा निम्नलिखित कागजातों को प्रस्तुत किया जाएगा। कौन-कौन से कागजात लगेंगे? पहला, बिहार लोक सेवा आयोग के विद्यालय अध्यापक परीक्षा नियुक्ति परीक्षा 2023 का मूल प्रवेश पत्र एवं उसकी एक स्वअभिप्रमाणित छायापत्री। बाकी वही सारा चीज़ यहाँ पे दिया गया है। देखिए, जो पहले के वीडियो में हमने बता दिया था डॉक्यूमेंट वाला स्पेशल वीडियो, आप पहले ये सभी जानते हैं क्या क्या लगने वाला है, नहीं लगने वाला है। ठीक है, तो डॉक्यूमेंट पूरा वहीं ले जाना है जो पहले से, पहले के लेटर में जो लेटर वायरल किया गया था ना, उस लेटर में जो भी था वहीं इसमें दिया गया है। ठीक है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और बहुत अच्छी खबर है आप लोगों के लिए। बस 24 तारीख तक आप जो है योगदान दें और बहुत बहुत खुशखबरी आपके लिए। जितने भी सफल अभ्यर्थी हैं उनको मेरे तरफ से बहुत बहुत बधाई। चैनल पे बने रहिए और आगे का जो भी अपडेट आता है मैं देने का काम करूंगा। ठीक है।